साथियों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे परिवार LEARNING DAY पर। और दोस्तों मैं हूं आपके साथ आपका अपना दोस्त Saurabh ojha। दोस्तों अगर अभी आप जस्ट polytechnic विषम सेमेस्टर, जिसको हम Odd Semester बोलते हैं, का एग्ज़ाम दे करके आ रहे हैं, या फिर अभी भी आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं polytechnic Odd Semester के विषम सेमेस्टर के, मतलब फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर, तब आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ कि आपकी बैक कब लगती है। बैक अगर आपको ये पता चल जाए बैक कब लगती है और बैक से आप कैसे बच सकते हैं, अगर ये दो चीज़ें अगर आपको बहुत अच्छे तरीके से पता चल जाएं तो दोस्तों यकीन मानिए आप बैक से बच भी सकते हैं और आप और ज़्यादा मेहनत करके बैक लगने से अपने आप को बचा सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं, इन्हीं दोनों टॉपिक पर हम शानदार तरीके से बात करने वाले हैं। आगे हम वीडियो में बढ़ेंगे, आपको दोनों पॉइंट बताएंगे, लेकिन उसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि LEARNING DAY करवा रहा है polytechnic entrance exam और polytechnic semester exam की कंप्लीट तैयारी बिल्कुल फ्री में इसी YouTube channel पर। आप हमारे साथ टेलीग्राम, Instagram, WhatsApp Group पर जुड़ सकते हैं। आप मेरे साथ पर्सनल Instagram पर भी जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर कुछ ना कुछ हमें सजेस्ट करें और ज़रूर कुछ ना कुछ बताएं। अब दोस्तों जो मेन टॉपिक है उस पर हम बात कर लेते हैं, और जो सबसे पहला टॉपिक है कि भाई बैक कब लगती है और बैक कैसे लगती है। साथियों मान लेते हैं अगर आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं जो एग्ज़ाम 50 नंबर का है, मतलब उसका मैक्सिमम नंबर 50 नंबर का है, अगर उसमें आपको 17 नंबर नहीं मिलता है, 17 नंबर से कम, मतलब 16 नंबर मिल गया, 17 नंबर से एक नंबर भी कम अगर आपका हो गया दोस्तों, 16 नंबर हो गया, 15, 14, 13, 12 जो भी होता है, मतलब 17 से कम मिलता है आपको, तब आपको उस पेपर में फेल माना जाता है। और polytechnic फेल नहीं कहता, polytechnic कहता है कि आपकी बैक लग गई। बैक लगने का मतलब ये नहीं होता कि आप उस पेपर से बच गए, आपको उस पेपर में pass होना कंपलसरी है, तभी आपका डिप्लोमा क्वालिफाइड माना जाएगा। अदरवाइज आप उस एग्ज़ाम को देते रहेंगे, कंटिन्यू देते रहेंगे, जब तक आप 17 नंबर उस पेपर में नहीं ला लेंगे तब तक आप डिप्लोमा क्वालिफाइड, polytechnic क्वालिफाइड नहीं माने जाएंगे। आपको अगर 10 बार वो पेपर देना पड़ेगा, आप 10 बार फेल होंगे तब भी आपको देना पड़ेगा अगर आपको डिप्लोमा की डिग्री लेनी है। तो सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात यही बच जाती है कि कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जिससे आप बच करके भाग सकते हैं। तो बैक लगने का सबसे सिंपल तरीका यही होता है कि आपको जो फर्स्ट प्रायोरिटी रखनी है किसी भी सब्जेक्ट में, वो अपने, जैसे अगर 50 नंबर का पेपर है तो 17 नंबर का, 60 नंबर का पेपर है तो 20 नंबर का, मतलब 1/3 पे आपका बैक बच सकते हैं आप। 1/3 ही पासिंग मार्क होता है। अगर 60 नंबर का है तो 20 नंबर, कम से कम आपको पहला टारगेट 20 नंबर का ही बनाना है कि भाई 20 नंबर मुझे 100% मैं श्योर हूँ 20 मुझे मिल जाएगा, बाकी का मिल जाए तो अच्छी बात है, बाकी के लिए आप मेहनत करो, बट हमारी पहली प्रायोरिटी बैक से बचने की होती है। और ये उसका जो मैक्सिमम नंबर होता है उसका 1/3 होता है। और इसका दोस्तों कोई शॉर्टकट नहीं होता, केवल और केवल और केवल पढ़ाई ही शॉर्टकट इसका होती है।
दूसरा जो टॉपिक है, मैंने लिखा है कि कैसे बच सकते हैं। इसके दो तरीके हैं बचने के बैक के। पहला तो जैसे मैंने आपको बताया कि केवल आप पढ़ के बच सकते हैं, आपको पढ़ाई बचा सकती है। दूसरा, अगर दोस्तों आपको 12 नंबर मिला है या फिर 12 से ज़्यादा नंबर मिला है, तब आप बैक से बच सकते हैं। कैसे बच सकते हैं, मैं आपको अगले एक मिनट में पूरा बहुत अच्छे तरीके से समझाने वाला हूं। बट फिर से मैं कह रहा हूं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लो, दोस्तों को अपने ज़रूर भेज दो, क्योंकि आपके साथ आपके दोस्तों का भी भला हो जाए। और हमारे साथ आप Instagram, Telegram, WhatsApp group पर जुड़ सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी तक का वीडियो कैसा लगा जरूर बताओ। दोस्तों मैं क्या बता रहा कि आप बच कैसे सकते हैं बैक लगने के बाद भी। सबसे सिंपल तरीका यही होता है, अगर आपको किसी भी पेपर में, मान लिया आपको केमिस्ट्री में 12 नंबर मिला है, तो एक आपने सुना होगा ग्रेस मार्क। ग्रेस मार्क होता है जो कि कॉलेज देता है, आपका एचओडी दे सकता है, आपका प्रिंसिपल दे सकता है, मैक्सिमम आप एचओडी ही बोल सकते हैं, एचओडी आपको ग्रेस मार्क दे सकता है, या फिर सिंपल लैंग्वेज में आप कह सकते हैं कि आपका कॉलेज आपको ग्रेस मार्क दे सकता है। और ये ग्रेस मार्क दोस्तों 5 या 5 से कम नंबर का हो सकता है। मतलब अगर आपको केमिस्ट्री में 12 नंबर मिले हैं और आप उसमें पास होना चाहते हैं, तब आप ग्रेस मार्क के थ्रू 5 नंबर लेकर के 17 नंबर ला करके केमिस्ट्री में पास हो सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ा घाटा आपको ग्रेस मार्क से क्या है, ये तो फ़ायदे की बात हो गई। मान लो आपने 13 नंबर पाया है, 4 नंबर ग्रेस मार्क के रूप में मिल गया, आपको 17 मिल गए, आप पास हो गए। बट दोस्तों घाटा क्या है इस ग्रेस मार्क का, जब आपकी फाइनल मार्कशीट बनती है, ये कोई नहीं आपको बताएगा ग्रेस मार्क क्या होता है, ग्रेस मार्क कैसे मिलेगा, बच कैसे सकते हो और घाटा क्या है। ध्यान से सुन लो, जब आपकी फाइनल मार्कशीट बनती है, आपकी फाइनल मार्कशीट में ग्रेस मार्क लिख के आता है, जो कि सबसे बड़ा डिसएडवांटेज होता है। अगर आप अभी किसी भी सब्जेक्ट में कमज़ोर हो तो आप पढ़ के LEARNING DAY से मास्टर क्लास, अल्फा क्लास देख करके आप पास हो सकते हो। बट अगर आपकी मार्कशीट में ग्रेस मार्क लिख गया तो वो कभी भी वो ग्रेस मार्क नहीं हटेगा। आप कहीं भी वो मार्कशीट दिखाओगे तो उसमें ग्रेस मार्क बाकायदा लिखा होता है मार्कशीट में, और यही सबसे बड़ा डिसएडवांटेज होता है ग्रेस मार्क का। इसीलिए मैं हर एक बच्चे से बोलता हूँ कि भाई आपको ग्रेस मार्क के ऊपर काम नहीं करना है, आपको अपनी स्टडी के ऊपर काम करना है, क्योंकि अगर आपने अपनी स्टडी को स्ट्रांग बना लिया तभी सारी चीज़ें आपकी स्ट्रांग हो सकती हैं। ग्रेस मार्क आपके ऊपर निगेटिव इम्पैक्ट डाल सकता है। मान लो आप कहीं जॉब के लिए गए और आप अपनी मार्कशीट रख रहे हो, सब सारी चीज़ें आपकी बिल्कुल एग्जैक्ट है, आप पास कर चुके हैं, हर एक चीज़ आपने हर एक चीज़ में बढ़िया मेहनत किया है, बट यही एक 5 नंबर मतलब ग्रेस मार्क आपको वहाँ पर बाकी अदर स्टूडेंट या बाकी अदर जो आपके साथ कॉम्पिटिटर खड़े हैं उनसे आपको पीछे, उनसे आपको पीछे कर सकता है, क्योंकि जो इंटरव्यूअर होगा या जो एग्जामिनर होगा, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला करने वाला होगा, वो ग्रेस मार्क जब देखेगा तो इस पर आइडेंटिफाई कर सकता है। तो मैं फिर से कहूँगा साथियों, कुछ नहीं करना, आपको अपनी पढ़ाई पर फोकस रखना है। और अगर 50 नंबर का क्वेश्चन है तो आपको 17 नंबर, 60 नंबर का क्वेश्चन है तो आपको 20 नंबर मस्ट, मतलब कंप्लीट रूप से इसको तैयार करना है। जैसे आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, सीएस होते हैं, ये चारों एग्जाम या फिर और जो एमएम के एग्जाम होते हैं, एमएम होते हैं, ये सारे एग्जाम 50 नंबर के होते हैं। ईडी का जो एग्जाम होता है ये 60 नंबर का होता है और ईडी के एग्जाम में दोस्तों आपको 20 नंबर लाने ही लाने होते हैं, तभी आप पास माने जाएंगे ईडी के एग्जाम में। और इसके साथ ही साथ एक और जो नया रूल आया है आपके प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड, उसके ऊपर मैंने बहुत बढ़िया वीडियो बनाया है। पहले क्या होता था, कॉलेज कितना भी नंबर चाहे आपको दे सकता था, 100 आउट ऑफ 100 दे सकता था, बट इस पर भी बोर्ड ने काम कर दिया है। बोर्ड ने एक क्राइटेरिया लगा दिया है कि भाई अगर इस, इस क्राइटेरिया से ज़्यादा अगर आपको नंबर मिलता है, मान लेता हूँ क्राइटेरिया 90% है, तब आपकी जो कॉपी है वह कॉपी बोर्ड जाएगी और बोर्ड वाले उस कॉपी को फिर से चेक करेंगे। फिर अगर आप 90% नंबर के काबिल हो तब आपको 90% नंबर मिलेगा, अगर आप काबिल नहीं हो तब आपका नंबर घटा दिया जाएगा और फिर हो सकता है कि आपका नंबर कुछ ज़्यादा ही कम हो जाए। तो अब आपके पास तरीका यही है परसेंटेज बढ़ाने का, पढ़ करके आप मेहनत करके अपना परसेंटेज बढ़ा सकते हैं। तैयारी आपको अभी से कर लेनी है। आपके एग्जाम हो गए हैं तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए आप प्रिपेयर हो जाइए। अगर एग्जाम नहीं हुआ तो अभी से आप उठ जाइए और तैयारी करने में जुट जाइए। तो दोस्तों LEARNING DAY हमेशा आप सभी के हेल्प के लिए हमेशा नई नई चीज़ें आपके लिए लाता रहता है। इन्फॉर्मेशन की हर एक वो वीडियो, हर, हर एक चीज़ें मैं आपको लिए अवेलेबल करवाता हूँ। बस एक ही रिक्वेस्ट है, polytechnic entrance exam 2024 के बच्चों के लिए डेली शाम को 7 बजे फ्री क्लास चल रही है LEARNING DAY पर। आप कम से कम अपने एक दोस्त को ज़रूर इस वीडियो की लिंक भेजें और उनको बोले LEARNING DAY पर रेगुलरिटी से क्लास करेंगे, यकीनन गवर्नमेंट कॉलेज ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट सेक्शन जरूर करें। नमस्कार, टेक केयर, थैंक यू, जय हिंद।